नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसानों मजदूरों को रोजगार देगी हेमंत सोरेन सरकार। हेमंत सोरेन की सरकार किसानों मजदूरों को रोजगार देने की योजना पर काम कर रही है। शुक्रवार को हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में Jharkhand सचिवालय में हाई लेवल मीटिंग हुई। इसमें मुख्यमंत्री ने सूखे की स्थिति का आकलन किया और अधिकारियों को जरूरी निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने सभी जिलों और प्रखंडों में बारिश और धान समेत अन्य फसलों की बुआई के हालात की विस्तृत जानकारी अधिकारियों से ली। Jharkhand के मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा है कि किसानों, पशुपालकों, मजदूरों को सूखे से राहत देने के लिए अतिशीघ्र विस्तृत योजना तैयार करें। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सूखे की स्थिति से निपटने के लिए सरकार सभी जरूरी कदम उठा रही है। उन्होंने कहा है कि सूखे से निपटने के लिए सभी संबंधित विभाग कार्य योजना बनाएं। Jharkhand की राजधानी रांची और आसपास के इलाके में सात सितंबर तक रुक रुक कर हल्के व मध्य दर्ज की बारिश होती रहेगी। बता दें, तीन सितंबर को आकाश में बादल छाए रहेंगे, जबकि कुछ हिस्सों में हल्की बारिश भी हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार रांची में पिछले 24 घंटे में 20 मिलीमीटर से अधिक रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि सितंबर में भारत के अधिकांश हिस्सों में सामान्य या सामान्य से अधिक वर्षा की संभावना है, जबकि पूर्वोत्तर भारत के कई हिस्सों और पूर्व तथा उत्तर पश्चिम भारत के हिस्सों को छोड़कर जहां सामान्य से कम वर्षा होने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिकों का मानना है कि पूरे देश में सितंबर 2022 में औसत 109 प्रतिशत अधिक बारिश होने की संभावना है। Jharkhand के राज्यपाल दिल्ली। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक बने रहने को लेकर भ्रम की स्थिति के बीच राज्यपाल रमेश बैस शुक्रवार को दिल्ली चले गए। इससे एक दिन पहले सत्तारूढ़ संयुक्त प्रगतिशील संगठन के विधायकों ने उनसे निर्वाचन आयोग की सिफारिश पर स्थिति स्पष्ट करने की अपील की थी। राज्यपाल की दिल्ली यात्रा ने अटकलों को और हवा दे दी है। वैसे बृहस्पतिवार को यूपीए के प्रतिनिधिमंडल के साथ बैठक में कहा गया था कि वह जल्द ही सभी शंकाओं को दूर करेंगे। बहरहाल राजभवन के सूत्रों ने बताया है कि वह चिकित्सीय जांच के लिए निजी यात्रा पर दिल्ली गए हैं। लाभ के पद के मामले को लेकर सोरेन को विधानसभा की सदस्यता से अयोग्य ठहराने की भाजपा की याचिका के बाद निर्वाचन आयोग ने 25 अगस्त को अपना निर्णय बैस को भेज दिया था। खूंटी के अड़की में ग्राम प्रधान सहित तीन की हत्या। खूंटी जिला अंतर्गत अड़की थाना क्षेत्र के मदहातू पंचायत स्थित कोंदे लेबे गांव में बुधवार की देर रात अज्ञात अपराधियों ने ग्राम प्रधान बोयार सिंह मुंडा पचपन वर्षीय, उनके बेटे सिंहराय मुंडा उर्फ बुधराम तीस वर्षीय और उनकी बहू मानी हरिबिना सत्ताईस वर्षीय की हत्या कर दी है।
पुलिस को घटना की जानकारी घटना के 24 घंटे बाद गुरुवार की देर रात को मिली। सूचना पर शुक्रवार को एसडीपीओ अमित कुमार, अड़की थाना प्रभारी नरसिंह मुंडा और सशस्त्र बल घटनास्थल पर पहुँचे। पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। तीनों की हत्या लाठी डंडे से पीट पीट कर और धारदार हथियार से मारकर की गई। घटना के बाद पूरे इलाके में भय का माहौल है। एक करोड़ के इनामी अनल दस्ते के साथ घंटों चली मुठभेड़। सरायकेला खरसावां जिले के कुचाई थाना अंतर्गत बारुंदा एवं सारूबेंडा के कोइया जंगल में शुक्रवार की सुबह करीब साढ़े चार बजे पुलिस नक्सलियों के बीच जबरदस्त मुठभेड़ हुई। करीब एक घंटे तक चली इस मुठभेड़ में पुलिस एवं कोबरा बटालियन के जवानों ने दो नक्सलियों को ढेर कर दिया है। मारे गए नक्सलियों में एक महिला नक्सली भी शामिल है। मारे गए नक्सलियों में खूंटी थाना क्षेत्र निवासी काली मुंडा एवं बोकारो निवासी महिला नक्सली रीला माला शामिल हैं। दोनों अनल दस्ते के सेक्शन कमांडर थे। इसकी पुष्टि करते हुए कोल्हान के डीआईजी अजय लिंडा ने बताया है कि मुठभेड़ स्थल से एक एसएलआर राइफल के अलावा वॉकी टॉकी एवं नक्सलियों द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले रोजमर्रा के सामान मिले हैं। सुप्रियो भट्टाचार्य ने राज्यपाल को दी सलाह, बीजेपी का टूल किट न बने। Jharkhand में जारी सियासी घमासान के बीच जेएमएम महासचिव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। इस दौरान उन्होंने राजभवन पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि राजभवन भाजपा का टूल किट बनकर काम न करे। इसके साथ ही जेएमएम महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने राज्यपाल रमेश बैस के दिल्ली दौरे को लेकर भी खूब बयानबाजी की। उन्होंने कहा है कि राज्यपाल इलेक्शन कमीशन से मिली चिट्ठी को लेकर पहले कानून विशेषज्ञों से राय लेने की बात कर रहे थे और अब आज दिल्ली के लिए रवाना हो गए। कहीं राज्यपाल गृह मंत्रालय तो नहीं गए हैं। लोहरदगा में लव जिहाद, धर्म छिपाकर नाबालिग से यौन शोषण। Jharkhand के लोहरदगा जिले से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां एक नाबालिग लड़की लव जिहाद का शिकार हुई है। मिली जानकारी के अनुसार दूसरे समुदाय के युवक ने अपना धर्म छिपाकर पहले लड़की से दोस्ती की, फिर प्यार का ढोंग रचाया और उसके साथ यौन शोषण किया। वहीं जब उसकी सच्चाई सामने आई तो उसने लड़की को कुएं में ढकेल कर जान से मारने की कोशिश तक की। हालाँकि लड़की किसी तरह जान बचाकर अपने घर पहुँची, परिवार वालों को सारी बात बताई है। हेमंत सरकार ने किराए पर लिए चार्टर प्लेन, एक माह में दो करोड़ खर्च होंगे। Jharkhand में चल रहे सियासी संकट के बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने एक बड़ा फैसला लिया है। सीएम हेमंत सोरेन ने वीवीआईपी को सरकारी यात्रा के लिए बाहर ले जाने के लिए एक प्राइवेट चार्टर प्लेन किराए पर लिया है। सीएम सोरेन ने इकतीस अगस्त से एक महीने तक के लिए यह प्राइवेट चार्टर प्लेन किराए पर लिया है।
आठ प्लस दो सीटर चार्टर प्लेन को एक महीने के लिए राज्य सरकार के द्वारा किराए पर लिए जाने के प्रस्ताव को स्वीकृति मिली है। इस प्राइवेट चार्टर प्लेन का खर्च दो करोड़ छः लाख पचास हज़ार रुपये का है। Jharkhand में जिला पुलिस कर्मियों की भारी कमी, हजारीबाग में एक पुलिस के भरोसे तेईस सौ लोगों की सुरक्षा। हजारीबाग जिले में 22 लाख की आबादी की सुरक्षा की जिम्मेवारी मात्र चौदह सौ सड़सठ पुलिस पदाधिकारियों व पुलिसकर्मियों पर है। इन जिलों में पुलिसकर्मियों की घोर कमी है। इन कारणों से जिले में आए दिनों चोरी, छिनतई, दंगा, लूट, हत्या, रंगदारी वसूली समेत अपराध की घटनाएं बढ़ रही है। बता दें, जिले में डीएसपी रैंक से लेकर जमादार रैंक के मात्र 417 पुलिस पदाधिकारी और सिपाही से हवलदार रैंक के मात्र 1050 बल पदस्थापित हैं। हजारीबाग जिले में औसतन दो हज़ार पंचानवे लोगों की सुरक्षा में एक पुलिसकर्मी तैनात है। जिले वासियों की सुरक्षा में मात्र एक हज़ार पचास पुलिस बल लगे हुए हैं। इसके अलावा जिले में छः डीएसपी, ग्यारह इंस्पेक्टर, एक सौ इक्यावन दरोगा और दो सौ पैंसठ एएसआई पदस्थापित हैं। चार सितंबर को भाजपा विधायकों की बैठक। खनन लीज मामले में चुनाव आयोग की चिट्ठी के बाद हेमंत सोरेन का इस्तीफा तय माना जा रहा है। बस राज्यपाल रमेश बैस के आदेश की प्रतीक्षा है। इसी बीच हेमंत सोरेन ने Jharkhand विधानसभा का विशेष सत्र बुलाकर विश्वास मत हासिल करने की जो रणनीति बनाई है, उसे भाजपा की नींद उड़ गई है। हेमंत सोरेन का यह मास्टर स्ट्रोक माना जा रहा है। विशेष सत्र में भाजपा विधायकों की क्या भूमिका होगी, यह अभी तय नहीं हो पाया है। इसके लिए भाजपा ने 4 सितंबर को विधायक दल की बैठक बुलाई है। शाम छह बजे भाजपा प्रदेश कार्यालय में यह बैठक होगी। इसमें 5 सितंबर को प्रस्तावित विधानसभा के विशेष सत्र के लिए रणनीति को अंतिम रूप दिया जाएगा। प्लस टू स्कूलों में सृजित होंगे जनजातीय भाषा के शिक्षकों के पद। Jharkhand के 510 प्लस टू स्कूलों में आवश्यकता के अनुसार जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषाओं के अलावा कुछ अन्य विषयों के शिक्षकों के पद सृजित होंगे। शिक्षकों की आवश्यकता के आकलन को लेकर माध्यमिक शिक्षा निदेशक की अध्यक्षता में छह सदस्यीय कमेटी गठित की गई। इसकी रिपोर्ट के आधार पर न केवल शिक्षकों के नए पद सृजन किए जाएंगे, बल्कि अनावश्यक पद खत्म भी किए जाएंगे। इस कमेटी की बैठक सात सितंबर को होगी। Jharkhand के 112 प्रखंडों में सूखे जैसा हालात, सीएम ने संभाला मोर्चा। Jharkhand के कुल दो प्रखंडों में से 112 प्रखंड सूखे जैसी स्थिति का सामना कर रहे हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्थिति को लेकर रांची में एक उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की।
इस दौरान अधिकारियों द्वारा उन्हें आंकड़ों से अवगत कराया गया। एक अधिकारी ने शुक्रवार इस बारे में बताते हुए कहा कि अन्य 131 प्रखंडों में मानसून के शुरुआती महीने में कम बारिश के कारण सूखे जैसी स्थिति बन गई है। अधिकारियों ने कहा है कि अब तक तय लक्ष्य के मुकाबले राज्य में कुल बुआई सैंतीस फीसदी जबकि धान की बुआई तीस फीसदी दर्ज की गई। अधिकारियों ने बताया है कि मुख्यमंत्री ने स्थिति का जायजा लिया और अधिकारियों को ग्रामीण इलाकों में रहने वाले लोगों, पशुपालकों और मजदूरों को सूखे से राहत दिलाने के लिए जल्द से जल्द विस्तृत योजना तैयार करने का निर्देश दिया। Jharkhand के विधायकों को ठहराने के कारण छत्तीसगढ़ में जल्द पड़ेगी ईडी और आईटी के छापे, भूपेश बघेल। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने शुक्रवार को कहा है कि उनके राज्य में भी जल्द ही प्रवर्तन निदेशालय और आयकर विभाग के छापे पड़ते नजर आएंगे, क्योंकि Jharkhand के सत्तारूढ़ गठबंधन के विधायक रायपुर के पास एक रिसोर्ट में ठहरे हुए हैं। राजधानी रायपुर में हेलीपैड पर पत्रकारों से बात करते हुए सीएम बघेल ने भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा है कि उसे लोकतंत्र में विश्वास नहीं है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन के घटक दलों Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल के विधायकों को लोकतंत्र की रक्षा करने के लिए रायपुर के बाहरी क्षेत्र में एक रिसोर्ट में रखा गया है। Jharkhand में दो साल से खाली है महिला आयोग का अध्यक्ष पद। Jharkhand का राज्य महिला आयोग Jharkhand की बेबस, मजबूर और असहाय महिलाओं की मदद नहीं कर पा रहा है। कारण यह है कि पिछले दो सालों से यहाँ पर महिलाओं के सुनने वाला कोई नहीं है। महिला आयोग में अब तक अध्यक्ष और सदस्यों का पद खाली है। महिला आयोग पूरी तरह से ठप है। इन दिनों आयोग राज्य में बढ़ रहे महिला अपराध को लेकर के किसी भी तरह का संज्ञान नहीं ले पा रहा, क्योंकि उनकी सुनने वाला यहाँ कोई नहीं। बता दें, राज्य में महिलाओं के प्रति अपराध दिन प्रतिदिन बढ़ते रहे हैं। वहीं हमारा महिलाओं के सुनने वाला एकमात्र आयोग लगभग राज्य महिला आयोग बंद पड़ा हुआ है। Jharkhand में रोजगार सृजन और पलायन रोकने पर जोर। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि सूखे की वजह से राज्य के किसानों और मजदूरों का पलायन नहीं हो, इस पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। उन्होंने कहा है कि किसानों, मजदूरों और अन्य प्रभावित लोगों को किस तरह रोजगार से जोड़ सकते हैं, उन्हें मजदूरी देने की क्या व्यवस्था हो सकती है, सूखे से निपटने के लिए और क्या-क्या विकल्प अपनाए जा सकते हैं और इससे संबंधित किन योजनाओं को लागू किया जा सकता है, इसकी पूरी रिपोर्ट तैयार करें। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से यह भी कहा है कि वे सूखा प्रभावित राज्यों द्वारा सुखाड़ से निपटने के लिए क्या-क्या तैयारियां की जा रही है, इसकी पूरी जानकारी ले। धन्यवाद।